हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे Cook with Riku के चैनल में। आज मैं आपको मसाला mushroom की रेसिपी बनाना सिखाऊँगी। इसके लिए मैंने बटन mushroom का प्रयोग किया है, देखिए। और इन mushroom को अच्छी तरह से धोकर इन छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने इसको काट लिया है। इस तरह से हमें इन, इन mushroom को काटना है। उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब हम चौथाई चम्मच साबुत जीरा लेंगे और उसको हम फ्राई करेंगे। इस स्थिति में हम जब हम देखेंगे कि जीरा फ्राई हो गए हैं, दो बड़े प्याज लेंगे और उसको बारीक काटेंगे और उसको हम फ्राई करेंगे। गैस के फ्लेम को हमें बिल्कुल स्लो में ही रखना है, सिम में रखकर ही इसको हमें बनाना है। जब तक हमारे प्याज फ्राई हो रहे हैं, मैंने यहाँ पर छः से सात फलियाँ लहसुन की, दो इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च का प्रयोग किया है और इसका एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। देखिए हमारे जो प्याज है ट्रांसलूसेंट हो गए हैं। अब इस अदरक लहसुन और हरी मिर्च को पेस्ट को इसमें मिला देंगे और इसको भी हम प्याज के साथ धीरे-धीरे हम इसको फ्राई करेंगे। हमें इसको फ्राई ही करना है, इसको जलाना नहीं है, इसलिए गैस के फ्लेम को हमें बिल्कुल लो पर ही रखना है। देखिए हमारे जो प्याज और अदरक लहसुन है धीरे-धीरे ये फ्राई हो रहे हैं। इस स्थिति में अब हम जितने सारे जो बेसिक से हमारे जो मसाले हैं ड्राई स्पाइसेस, उसको एक-एक करके हम इसमें डालेंगे। एक चम्मच मैंने हल्दी का प्रयोग किया है, एक चम्मच हम रेड चिली पाउडर या कश्मीरी रेड चिली पाउडर हम डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच हम जीरा पाउडर भी इसमें मिला देंगे। बिल्कुल बेसिक से जो मसाले हैं वही हमें इसको इसमें मिलाना है और इन मसालों के साथ प्याज लहसुन इनको अच्छी तरह से हम कोट करेंगे और धीरे-धीरे इसको फ्राई करेंगे। अब हम थोड़ा सा मसाले जले ना, तब हम इसके लिए हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे, नहीं तो नीचे से मसाले जल जाते हैं। पानी डालने के बाद एक से दो मिनट तक हम इसको पकाएंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो अच्छी तरह से पक जाए, साथ ही प्याज भी धीरे-धीरे पकने लगे। अब हम दूसरे प्रोसेस में चलेंगे। अब हम स्वाद अनुसार नमक भी इसमें मिला देंगे। देखिए हमारे मसाले अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं। अब हम एक टमाटर लेंगे और उसका प्यूरी बनाएंगे और उसको भी इसमें हम मिला देंगे और टमाटर और मसाले के साथ फिर से दो से तीन मिनट तक इसको हम पकाएंगे और इसको हम ढक कर थोड़ी देर के लिए हम रख देंगे। तीन से चार मिनट तक हम इसको ढकेंगे और गैस के फ्लेम को अभी भी हम लो पर ही रखेंगे।
तीन से चार मिनट हो गए हैं। देखिए हमारे मसाले अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम तीन बड़े चम्मच हम दही लेंगे और इस दही को भी इसमें मिलाएँगे। जब भी हम दही मिलाते हैं तब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल भी लो रखना है, नहीं तो दही फट जाती है। देखिए हमारे मसाले के साथ दही को बहुत अच्छी तरह से हमें इस तरह से मिलाना है। देखिए, और दही भी पानी छोड़ती है, थोड़ा सा पानी निकल आया है। अब हम 10-12 हम काजू लेंगे और उसका हम पाउडर बनाएँगे और उसको भी इसमें हम मिला देंगे। आप चाहें तो काजू का पेस्ट भी बना सकते हैं और उस पानी के साथ आप पेस्ट बनाइए और उसको भी मिला दीजिए। काजू डालने से इसकी जो ये जो ग्रेवी है बहुत रिच हो जाती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट बनती है। देखिए हमारे सारे मसाले अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम लास्ट में इस जो हमने काट के रखे थे mushroom, उसको भी हम इसमें मिला देंगे और सारे मसाले को mushroom के साथ अच्छी तरह से इस तरह से हम मिलाएँगे। तीन से चार मिनट तक लगेंगे इसको अच्छी तरह से कोट करने के लिए, ताकि सारे जो मसाले हैं mushroom के साथ अच्छी तरह से मिल जाए। देखिए लगातार हमें तीन से चार मिनट तक इसे हमें चलाना है। हमारे सारे मसाले अच्छी तरह से कोट हो गए हैं। अब हम इसमें गर्म पानी मिलाएँगे। जितना आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी मिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे हमें गर्म पानी ही मिलाना है। और पानी डालने के बाद पाँच से दस मिनट तक इसको हम कुक करने के लिए या पकाने के लिए ढक कर हम रख देंगे। पाँच से दस मिनट तक इसको रख दिया है। पाँच से दस मिनट हो गए हैं। देखिए हमारे जो मसाला जो mushroom है लगभग तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप चाहे तो रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ इसको ले सकते हैं। देखिए इसकी कलर बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये। दोस्तों अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक बटन को ज़रूर दबाएँ। लास्ट में अब हम इसमें एक चम्मच पर गरम मसाला हम मिला देंगे। चाहे तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। धन्यवाद।